Jharkhand में एक 35 साल की आदिवासी महिला के साथ बीते 23 जनवरी को तीन लोगों ने सामूहिक बलात्कार किया और इस दौरान उन्हें बुरी तरह से पीटा गया, बुरी तरह से उन्हें चोटें आईं, उनके कंधे, नाक, आंख पर छः छः टाके लगाने पड़े। वो कोमा में चली गई। रांची से 120 किलोमीटर दूर लातेहार ज़िले के एक लारी गांव की इस आदिवासी महिला ने जिंदा रहने के लिए अस्पताल में 121 दिन यानी कि लगभग चार महीने तक संघर्ष किया और बीते 23 मई को उन्होंने रांची के रिम्स में ही दम तोड़ दिया। बलात्कारियों द्वारा बेरहमी से पिटाई और फिर अस्पतालों की लापरवाही की वजह से वो बच नहीं पाई। ये महिला दो बच्चों की मां है और इस पूरी घटना से सात साल की उस मासूम बच्ची और उनके बारह साल के जो भाई है उस बच्ची का, उनके सिर से माँ का साया उठ गया है। ये महिला सब्जी बेचकर अपना गुजारा करती थी, पति गुजरात में रहकर काम करते हैं। बच्चे बताते हैं तेईस जनवरी की उस रात को बच्चे पूरी रात अपनी माँ का इंतज़ार करते रहे। सुबह ये बारह साल का बच्चा उन्हें खोजने गया, तब गांव के लोगों ने बताया कि गांव के खेत में उनकी माँ पड़ी है। बच्चे दौड़ते हुए वहां पहुंचे तो पाया वो बेहोश थीं, जिसके बाद परिवार के एक सदस्य की मदद से उन्हें लेकर के लातेहार जिला अस्पताल ले ले जाया गया। जिला अस्पताल ले जाने पर वहां बताया गया कि रेप हुआ है और रांची रेफर कर दिया गया। अब यहाँ से देखिए कि किस तरह से लापरवाही के कारण इस महिला की जान चली गई। सबसे पहले घटना की सूचना मिलते ही लातेहार पुलिस की ओर से बलात्कार की पुष्टि के लिए मेडिकल कराना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। इस बात का जिक्र पुलिस की शुरुआती जांच रिपोर्ट में भी दर्ज है। पुलिस का कहना है कि उस वक्त पीड़िता का बयान नहीं दर्ज नहीं हुआ। वारदात स्थल पर जो सबूत मिले हैं उन्हें फॉरेंसिक लैब भेज दिया गया है। पीड़िता के परिवार वालों ने यह भी बताया है कि बलात्कार के अगले दिन उन्हें रांची के रिम्स में ले जाया गया। बेहोशी की हालत में भी उन्हें इमरजेंसी के बाहर रखा गया, क्योंकि एंट्री कार्ड और कागजी खानापूर्ति होने में ही शाम हो गई थी। देर रात उन्हें मेडिसिन वार्ड में भी भर्ती कराया गया। इस बीच लगभग दो महीना रिम्स में एडमिट रही वो, लेकिन स्थिति में कोई सुधार नहीं हुआ। पीड़िता के जो पति हैं वो बताते हैं कि डॉक्टरों ने उनसे कहा कि उसके स्वास्थ्य में कुछ सुधार नहीं हो रहा है, इसको लेकर लातेहार वापस चले जाओ। परिवार वालों ने ये भी बताया है कि उनका ये कहना था उस वक्त कि उस महिला की हालत में कोई सुधार नहीं हुआ था, यहाँ तक कि मुंह तक नहीं खुला है। इस हालत में किस तरह से और कैसे और क्यों उनको लेकर के वापस लातेहार ले जाया जाए। फिर भी उनसे कहा गया कि यहाँ से लेकर जाना ही होगा। 27 मार्च को रिम्स छोड़ने से पहले जो डिस्चार्ज शीट मिली है उसमें लिखा है कि मरीज को डिफ्यूज एक्सोनल इंजरी है। डॉक्टर्स के मुताबिक अगर इसको मेडिकल भाषा को समझें तो ये एक प्रकार का ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी है। इसका मतलब है ब्रेन का ज़्यादातर हिस्सा डैमेज हो चुका है। ऐसे मरीज़ को लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर रखा जाता है।
बहरहाल दबाव में आकर के परिवार वालों ने कोमा में पड़ी एक महिला को एक बार फिर लातेहार जिला अस्पताल में भर्ती करा दिया। सामाजिक कार्यकर्ता सुनील मिंज ने अपनी फैक्ट फाइंडिंग टीम के साथ इस पूरे मामले की जानकारी ली। इसके बाद एक और सामाजिक संस्था आली के सदस्य भी Jharkhand जानकारी लेने लातेहार सदर अस्पताल पहुँचे। और अगर आप इनके अनुसार देखें तो पीड़िता के पति ने यह भी बताया है कि वहाँ किसी तरह का इलाज नहीं किया जा रहा था, केवल नर्स आकर पानी चढ़ाती हैं। उन्होंने अस्पताल प्रशासन से जब इसकी जानकारी मांगी तो पता चला कि डॉक्टरों को ये पता ही नहीं था कि कोई रेप पीड़िता उनके यहाँ भर्ती है। इसके बाद आनन फानन में रजिस्टर चेक किया गया। लातेहार जिलाधिकारी से बात की गई और पीड़िता को तत्काल बीस हजार रुपये, मात्र बीस हजार रुपये कल्याण विभाग की ओर से दिलाए गए। राज्य सरकार के नियम के मुताबिक ये राशि बलात्कार पीड़िता को फौरी मदद के लिए जिला स्तर पर तुरंत मुहैया कराई जाती है। डॉक्टर्स इलाज ठीक से ना होने की बात से इनकार कर रहे हैं। इस सवाल पर कि भर्ती होने के दस दिन बाद पीड़िता को कल्याण विभाग से पैसे क्यों मिले, उन्होंने कहा कि जब उन्हें पता चलेगा तभी तो मदद दिलाएंगे। लातेहार जिला अस्पताल के डॉक्टर्स ये भी कह रहे थे कि यहाँ बेहतर इलाज नहीं हो सकता, रांची लेकर जाना होगा। अब इस पर पीड़िता के पीड़िता के जो पति हैं वो नहीं समझ पा रहे थे कि आखिर इलाज कहाँ ठीक होगा। रिम्स वाले कह रहे हैं कि लातेहार लेकर जाओ और लातेहार जिला अस्पताल में कहा जा रहा है कि रिम्स लेकर जाओ। बहरहाल फैक्ट फाइंडिंग टीम ने 3 मई को पूरे मामले को लेकर के लातेहार में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। रिपोर्ट जब मीडिया में आई तो पीड़िता को 8 मई को इन्हीं सोशल एक्टिविस्ट की मदद से दोबारा रिम्स में ही भर्ती कराया गया। इसके बाद आली संस्था ने 10 मई को high court legal service committee Jharkhand को पीड़िता के बेहतर इलाज के लिए आवेदन किया। अब कमेटी ने कहा कि पीड़ित कोई महिला या पीड़िता के पति के माध्यम से आवेदन दिलवाइए और इसके बाद 15 मई को पीड़िता के पति की तरफ से एक आवेदन किया गया। अब मामले की जानकारी Jharkhand हाईकोर्ट को दी गई। 17 मई को हाईकोर्ट ने health secretary, RIMS director, superintendent को अदालत में हाजिर होने का नोटिस भेजा। हाईकोर्ट ने सवाल किया कि आखिर एक कोमा में पड़ी महिला को कैसे घर भेज दिया गया। कोर्ट ने जवाब देने के लिए 10 जून की तारीख तय की है। फिलहाल हाईकोर्ट में गर्मी की छुट्टियां चल रही हैं। अब इधर रिम्स प्रशासन की बात करें तो उनका कहना है कि रिम्स कमेटी बनाएगी, इसके बाद जांच की जाएगी कि गंभीर रूप से बीमार रहने के बाद भी कैसे पीड़िता को डिस्चार्ज स्लिप दे दी गई। डॉक्टरों की लापरवाही के सवाल पर उन्होंने अभी जवाब नहीं दिया है। रिम्स में दूसरी बार एडमिट होने के बाद बताया गया कि लातेहार जिला अस्पताल में भर्ती रहने के दौरान पीड़िता के सीने में इन्फेक्शन हो चुका था, ब्रेन में ब्लड सर्कुलेशन रुक रुक कर हो रहा था, एनीमिया जैसी कई बीमारियों ने जकड़ लिया था।
इसके अलावा उन्हें मल्टीपल फ्रैक्चर, हेड इंजरी भी थी। लातेहार एसपी की रिपोर्ट के मुताबिक अगर आप देखें तो महिला की नाक, दाहिनी आंख, निचले होंठ, बाएं कान, इन सब में जख्म था। बलात्कार के दौरान पीड़िता के मुंह में जो कपड़ा ठूसा गया था वो उसके गले में फंस गया था, इस वजह से उसके गले का भी ऑपरेशन किया गया। पीड़िता के पति गुजरात में दस हज़ार महीने के पगार पर फोकलेन चलाने का काम करते थे। इलाज में अब तक साढ़े चार लाख रुपए खर्च हो गए हैं। इसमें से चार लाख कर्ज लेने पड़े हैं। एक एकड़ की ज़मीन गिरवी रखी गई है। सरकारी अस्पताल में इलाज कराने के बावजूद आखिर इतना पैसा कैसे लग गया, इस पर उन्होंने बताया, दस दिन पहले आयुष्मान भारत योजना का कार्ड बना है। इतनी महंगी दवाई मिलती है कि उसमें कुछ नहीं किया जा सकता। खाने पीने पर भी हर दिन का खर्चा होता है। हाईकोर्ट की फटकार के बाद कल्याण विभाग की ओर से लातेहार जिला प्रशासन ने पीड़िता के पति के बैंक खाते में दो लाख रुपए उनकी मौत से सात दिन पहले जमा कराए हैं। लातेहार सिविल कोर्ट के वकील जो हैं सुनील प्रसाद, वो बताते हैं कि पीड़िता के पति को अब कितना पैसा मिलेगा, बच्चों को क्या मिलेगा, ये तो सुनवाई के दौरान ही कोर्ट तय करेगा। हाईकोर्ट में ये मामला घटना के चार महीने बाद पहुंचा था। मामले में अभी तक चार्जशीट भी दाखिल नहीं की गई है। पुलिस के मुताबिक सभी तीन आरोपियों को जेल भेज दिया गया है। फॉरेंसिक जांच रिपोर्ट आते ही सबके खिलाफ चार्जशीट दाखिल की जाएगी। अगर किसी ने पीड़िता के परिजनों पर मुकदमा वापस लेने का दबाव बनाया तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। बहरहाल Jharkhand पुलिस की वेबसाइट के अगर आप मुताबिक देखें तो इस बीच झारखंड के सभी 24 जिलों में साल 2011 से लेकर 2018 तक बलात्कार के कुल आठ हज़ार चार सौ छाछठ मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं इस साल जनवरी से फरवरी तक कुल 226 मामले दर्ज किए गए हैं। अब बात करते हैं निर्भया फंड के तहत बने वन स्टॉप क्राइसिस सेंटर की। उसकी स्थापना झारखंड में भी की गई है, जिसके तहत पीड़िता को हर तरह की लीगल हेल्थ, खाने रहने की व्यवस्था दी जाती है। लेकिन ये सेंटर शायद ही किसी पीड़िता के पास खुद पहुंचता हो। झारखंड में अभी भी अब तक 24 में से 18 जिलों में ही वन स्टॉप क्राइसिस सेंटर बनाया गया है। लातेहार में वह भी नहीं है। बलात्कार के आरोपियों में से एक जो है मुकेश ठाकुर, उस वो पास के गांव डाटम का ही रहने वाला है। वहीं दूसरा आरोपी सुनील उरांव और तीसरा आरसी उरांव, दोनों लूटी के पास के रहने वाले हैं। अब दोनों गांव के लोग जो हैं वो आदिवासी महिला के परिवार पर मुकदमा वापस लेने का दबाव बना रहे हैं। तो ये जो मामला है इसमें गांव के लोग जो हैं वो और जो आरोपी पक्ष है उस पर ये भी बात सामने आ रही है कि वो मुकदमा वापस लेने का दबाव बना रहे हैं। अब इस पूरी घटना से कुछ सवाल उठते हैं कि आखिर कब इस कब तक इस तरह की घटनाएं होती रहेंगी और इनका समाधान क्या है? क्या सिर्फ कानून कड़े करना इसका एकमात्र समाधान है?
जब भी इस तरह की घटना होती है तो उसके बाद पीड़िता को कानूनी और जो मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं वो मदद मिलने में इतना समय क्यों लग जाता है या कई बार नहीं भी मिलती हैं? निर्भया फंड के तहत बने वन स्टॉप क्राइसिस सेंटर या इन जैसी और संस्थाएं भी महिला की मदद समय पर क्यों नहीं कर पाती? छोटे-छोटे इलाकों में ये सेंटर्स क्यों नहीं हैं? क्या सरकारी अस्पताल में ऐसे मामलों में भी इतना बड़ा बिल कैसे आ रहा है? और ऐसी स्थिति में भी ये भार उस महिला पर या उसके परिवार पर अकेले कैसे है, ख़ास तौर पे जब वो परिवार कमज़ोर तबके से आता है या उस खर्च को नहीं उठा सकता है। जब दिल्ली में किसी महिला का रेप होता है तो उस पर बहुत सारे विरोध प्रदर्शन होते हैं और जो ज़रूरी भी है और बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब किसी ऐसे पिछड़े इलाके की, पिछड़े तबके या जाति या फिर किसी आदिवासी महिला का बलात्कार होता है तो कानून, मीडिया, बहुत सारी संस्थाएं और आम जनता के लिए भी ये बड़ा मुद्दा आखिर क्यों नहीं बन पाता? तो झारखंड की इस निर्भया के लिए इंसाफ कब और कैसे मिलेगा? The Wire के लिए आनंद दत्त की ये स्टोरी पढ़ने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर जाएं।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।